नमस्कार दोस्तों, मैं kuldeep saluja. मैंने आपको पिछले वीडियो में बताया था कि कोरोना में जो मौतें हुई उनका फ्लैट के वास्तु से क्या रिश्ता है। होनी तो हर घर में होती है, पर anhoni जिसमें अचानक मौत हो जाए वो दुखदाई होती है, परेशान करती है। और उस anhoni में जो फ्लैट के वास्तु दोष होते हैं वो बहुत महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं, जिसका मैंने जिक्र किया था कि वो दोष होते हैं southwest corner पे किसी फ्लैट के या northeast corner पे। वो फ्लैट हो या इंडिपेंडेंट हाउस हो, मकान हो, दो मृत्यु उसी जगह पर होती जहाँ ये दो जगह दोष होते anhoni. नेचुरल डेथ तो ठीक है, anhoni यानी यहाँ दोष होगा तो गंभीर रूप से बीमार पड़ेंगे पर आप ठीक हो जाएंगे, पर इसके साथ यहाँ भी दोष होगा तो संभावना हो जाती है कि मृत्यु तक हो सकती है और मृत्यु हुई है। मेरे काफ़ी अनुभव है इसके ऊपर, कोरोना काल के भी अनुभव हैं, जब मौतें हुई उनके घरों को देखा, उन फ्लैट्स के बारे में उनको देखा मैंने और पाया कि उनके यहाँ ये दोष थे। अब ये साउथ वेस्ट के दोष होते हैं, इसमें किसी प्रकार का बढ़ाव होना या यहाँ दरवाज़ा होना या किसी प्रकार से नीचा होना। और ईशान कोण का दोष होता है किसी प्रकार से इसमें कट होना, यानी ये हिस्सा कट जाए, ये हिस्सा बढ़ जाए, ये हिस्सा बढ़ जाए या ये हिस्सा ऊंचा हो जाए। अब इन दोषों को दूर कैसे करना है? यदि बढ़ाव है तो आप क्या करिए, खिड़की हाइट तक एक वॉल बना दीजिएगा और उस पर फिर खिड़की लगा दीजिएगा। तो अब ये कुछ एनर्जी जो होती है दरवाजे से थ्रू होती है या ओपन स्पेस हो तो उससे थ्रू होती है, पर आपने खिड़की दीवार बना दी खिड़की हाइट तक और इस जगह को आप कूद के वापर सकते हैं, यहाँ से जंप करके या चढ़ के इस पर से इधर आ जाइए या इधर हो तो इधर आ जाइएगा, तो ये इससे इसका बढ़ाव ख़त्म हो जाता है। तो आपको ये करना पड़ेगा कि खिड़की हाइट तक दीवार बनाना पड़ेगी। इधर यदि ऐसा है, यदि इधर बढ़ाव है तो शुभ है, क्योंकि ईशान कोण का बढ़ना शुभ होता है, पर ये बढ़ाव इधर है या ये बढ़ाव इधर है तो फिर आपको यहाँ भी वही करना पड़ेगा, खिड़की हाइट तक एक दीवार बनानी होगी, उधर का उपयोग आप कूद के कर सकते हैं। यदि आपके यहाँ कोई कॉलम है, कॉलम इस तरह आ गया तो कॉलम के कारण यह कोना कट गया, ये घर का भाग हो गया, कोना कट गया। उस केस में आप क्या करिए, ये कॉलम है तो आप इतनी मोटी दीवार बना दीजिए, वो कॉलम तो हट नहीं सकता है, तो ये आपने 90 डिग्री कर लिया। तो ये जो घटाव था घर के अंदर घट, घट गया था हिस्सा, वो बराबर हो जाएगा। ये दोष ऐसे दूर हो सकता है। यदि यहाँ पर ऊंचाई है, कोई टॉय, कोई पाइप लाइन के लिए क्या करते हैं कि एक पाइप होता है जो जनरली, अ, टॉयलेट का पाइप जो होती है, ड्रेनेज होती है, उसके लिए एक पाइप के लिए पूरा पूरा बाथरूम या टॉयलेट ऊंचा, पूरा फ्लोर ऊंचा कर देते हैं। उसको खुदवाइएगा, क्योंकि स्लैब तो एक जैसा डलता है, उस हिस्से को खुदवा के सिर्फ कोने कोने पर जब पाइप है वो दिख, दिखता रहे पाइप, क्या फ़र्क पड़ता है, तो उसको तोड़ दीजिएगा, उसको नीचे घर के फर्श के बराबर कर दीजिएगा यदि ऊंचाई है यहाँ पर तो।
इसी प्रकार यहाँ नीचाई की बात आती है। यदि यहाँ कोई बाथरूम है या कोई ऐसी ये बालकनी है, इधर की नीचाई तो शुभ है, इधर नीचाई होगी तो शुभ होगी। यदि इधर ये हिस्सा नीचा तो अच्छी बात है, और इधर का हिस्सा नीचा तो शुभ नहीं होता है। यदि बालकनी है, बाथरूम है, तो उस पर फिर से फ्लोरिंग और ऊपर करा दीजिए, उसको घर के फर्श के बराबर कर दीजिएगा। बड़े हुए भाग को नहीं, घर के अंदर 90 डिग्री में। बड़ा हुआ भाग तो आपको अलग करना है। एक बात, यदि यहाँ दरवाज़ा है तो इस दरवाजे को तो यहाँ ला सकते हो तो ले आइएगा, इस दरवाजे को आप यहाँ ला सकते हो, इसके बाद कहीं भी ले आइए, और ये यहाँ का इसके बाद कहीं भी ले आइए, तो हो सकता है। पर यदि आप दरवाज़ा बदलने की स्थिति में नहीं है, दरवाज़ा यहीं रहेगा, तो ये मानिएगा कि कोरोना काल में तो जो हुआ हो रहा है हुआ, पर यहाँ जो रहते हैं ऐसे घरों में उनके यहाँ परेशानी चलती रहती है, बीमारियाँ चलती रहती हैं, फाइनेंशियल प्रॉब्लम होती रहती है। डिपेंड करता है वो किस हिस्से में है। यदि इस हिस्से में गड़बड़ है तो महिलाएं परेशान रहेंगी, इधर है तो घर के पुरुष परेशान रहेंगे। और आप दरवाज़ा बदलने की स्थिति में ना हो तो बेहतर होगा कि आप मकान बदल दीजिए, फ्लैट बदल दीजिएगा ये वाला। इसी प्रकार यदि ये कट है, इस कट को आप, ये कट बना और आप उसको किससे दूर नहीं कर सकते या बढ़ा नहीं सकते, या ये कट यहाँ ऐसा था और आपने कर लिया सीधा, तो अच्छी बात है, पर यदि आप इसको ठीक नहीं कर सकते, ये कट ऐसा का ऐसा ही है, या ये, ये हिस्सा दब गया, ये हिस्सा दब गया, तो इसको भी फिर आप ठीक नहीं कर सकते हो तो घर छोड़ दीजिएगा, क्योंकि इससे कोरोना के अलावा भी यहाँ रहने वाले परेशान रहते हैं, फाइनेंशियल प्रॉब्लम चलती है, बड़ा बेटा कोई विशेष तरक्की नहीं कर पाता है। ये दो दोष जीवन भर परेशान करते रहते हैं और इसके लिए आप किसी प्रकार की पूजा पाठ के चक्कर में मत पड़िए, उससे एक पैसे का लाभ नहीं होगा। आपको घर की बनावट में ही परिवर्तन करना पड़ेगा। यदि आप परिवर्तन कर सकते हो तो अच्छी बात है, नहीं कर सकते हैं तो अच्छे भविष्य के लिए आप उस फ्लैट को छोड़ दीजिएगा। कोरोना से तो बचाव हो ही जाएगा, कोरोना से होने वाली मौत से बचाव तो हो ही जाएगा, पर जो नॉर्मल प्रॉब्लम चल रही है उनसे भी आपको राहत मिलेगी। यदि आपको मेरा जो मैं समझा रहा हूँ समझने में दिक्कत आ रही है तो आप अपने घर का जो प्लान है मुझे मेरे इस व्हाट्सएप नंबर पर करिएगा, वाइट पेपर पर ब्लैक इंक से बनाइएगा, बना के मुझे आप भेजिएगा, तो मैं कोशिश करूँगा कि अगले वीडियो में आपके प्लान पर इसको रख के सामने यहाँ और बताऊँ कि इसमें इसको दूर, दोष को दूर कैसे कर सकते हैं। क्योंकि फ्लैट्स में लगभग सबके मिलते मिलते फ्लैट्स से छोटा मोटा अंतर होता है, बाकी लोग भी समझ सकें कि वो अपने घर के दोष को दूर कर सकें। तो आप मुझे प्लान भेजिएगा मेरे इस व्हाट्सएप नंबर पर। और यदि आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ इसको, इस वीडियो को शेयर करिएगा। धन्यवाद।